हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं नॉन बैक्टीरियल थ्रोम्बोटिक एंडोकार्डाइटिस की, ठीक है। तो देखिए इसको हम मेरेंटिक एंडोकार्डाइटिस भी बोलते हैं। तो हम यही बात किए कि ये एंडोकार्डाइटिस कई रीजन से होता है, तो इसमें से हमने देखिए मेरेंटिक एंडोकार्डाइटिस की बात की थी। तो वही यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये मेरेंटिक एंडोकार्डाइटिस, जिसको हम नॉन बैक्टीरियल थ्रोम्बोटिक एंडोकार्डाइटिस भी बोलते हैं, ये होता क्या है, ये बहुत ही रेयर होता है और ये नॉन इन्फेक्टिव होता है, नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है, नॉन बैक्टीरियल है और ये मोस्टली बैक्टीरिया से होता है। देखिए हम यहाँ पे बताए थे कि मोस्टली बैक्टीरिया से होता है। तो इस तरीके से पता चला कि ये नॉन इन्फेक्टिव होता है और वेजिटेशन इसमें जो देखने को मिलता है वो टिपिकली अराइज ऑन माइट्रल और एओर्टिक वॉल। तो वेजिटेशन जो देखने को मिलता है, जैसे यहाँ पे देखने को मिला था इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस में, ये इसमें भी देखने को मिलेगा। ये टिपिकली अराइज होगा माइट्रल या एओर्टिक वॉल में, यानी लेफ्ट साइड के हार्ट में, and consist of sterile platelet rich thrombi that dissolve easily. और इस वेजिटेशन में क्या होगा, देखिए स्ट्राइल प्लेटलेट रिच थ्रोम्बाई हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये देखिए स्ट्राइल, स्ट्राइल हमको यहाँ पे देखने को मिला, ठीक है, ये हम याद रखेंगे। और ये प्लेटलेट रिच थ्रोम्बाई होती है और ये डिसॉल्व ईजिली, और ये ईजिली डिसॉल्व हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए ये वाला है ये, तो देखिए ये ईजिली डिसॉल्व हो जाता है, जबकि इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस में देखिए इस तरह का कुछ ये था और ये ईजिली डिसॉल्व नहीं होता है, ठीक है। और उसके बाद फिर क्या है, usually asymptomatic until embolism occurs. तो ये बता रहे हैं कि यूजुअली ये एसिम्टोमेटिक होता है, मोस्ट ऑफ द केसेस में ये एसिम्टोमेटिक होता है, क्योंकि ये देखिए ये बहुत ज़्यादा अंदर के जो वॉल लीफलेट है, ये देखिए वॉल लीफलेट को बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता है, इसलिए ये शुरू में ये पता नहीं चलता है। तो यूजुअली एसिम्टोमेटिक होता है, लेकिन जब एम्बोलिज्म का फॉर्मेशन हो गया तो एम्बोलिज्म की वजह से इसमें हमको पता चल जाएगा और हमको रियलाइज हो जाएगा, ठीक है। और ये कब होता है, किस कंडीशन के लिए होता है, कब एसोसिएट होता है, तो देखिए associated with the hypercoagulable state seen in advanced malignancy. तो ये हाइपर कोगुलेबल स्टेट में देखने को मिलता है, जैसे कि एडवांस्ड मेलिग्नेंसी। तो एडवांस मेलिग्नेंसी में हमको देखने को मिलता है, और स्पेशली पेनक्रियाटिक एडिनोकार्सिनोमा। तो पेनक्रियाटिक एडिनोकार्सिनोमा में हमको देखने को मिलेगा, या एसएलई में हमको देखने को मिलेगा। तो एसएलई में जब हमको देखने को मिलेगा, हम बात की है कि लिम्बन सैक एंडोकार्डाइटिस, देखिए हम यहाँ पे बताए थे कि एसएलई में भी हमको देखने को मिलेगा लिम्बन सैक एंडोकार्डाइटिस। तो एसएलई में हमको एल एस ई देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये भी एक तरह से नॉन बैक्टीरियल थ्रोम्बोटिक एंडोकार्डाइटिस है, ठीक है। तो ये हम यहाँ पे बात कर चुके हैं। तो यहाँ पे हमारा देखिए ये क्लियर हो गया रूमेटिक एंडोकार्डाइटिस, इसको भी हम अगली वीडियो में बात कर लेंगे। और बेरेंटिक एंडोकार्डाइटिस हमारा यहाँ पे हो गया, और इसी मेरेंटिक एंडोकार्डाइटिस के उसमें हम लिम्बन सैक एंडोकार्डाइटिस की बात कर लिए। तो हमारा अब सिर्फ कार्सिनाइड सिंड्रोम बचा है, इसको हम बात कर लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे सारे एंडोकार्डाइटिस के जो कॉजेस थे वो हम यहाँ पे कंफर्म कर चुके हैं, ठीक है। तो ये हमारा नॉन बैक्टीरियल थ्रोम्बोटिक एंडोकार्डाइटिस, जिसको हम मेरेंटिक एंडोकार्डाइटिस बोलते हैं, ये कंप्लीट हुआ।